Hello friends, Manoj Kumar ji के जीएस स्टडी केंद्र के यूट्यूब चैनल में फिर से आप लोगों का स्वागत है। हम लोग BIOLOGY में देख रहे हैं, BIOLOGY के अंतर्गत आज देखेंगे श्वसन तंत्र यानी Respiration System को देखेंगे आज। तो देखते हैं श्वसन तंत्र के बारे में, Respiration System के बारे में देखते हैं क्या है श्वसन जो है। श्वसन तंत्र जो है, श्वसन एक जैविक प्रक्रिया है। श्वसन एक जैविक प्रक्रिया मतलब जैविक प्रक्रिया का मतलब होता है जिसमें जीव मतलब जीवन है वही श्वसन करता है, इसलिए उसको जैविक प्रक्रिया कहा जाता है। जो जिंदा है, जिसमें प्राण है, वही श्वसन की प्रक्रिया करता है, तो इसलिए इसको जैविक प्रक्रिया कहा गया है। श्वसन क्या है? श्वसन एक जैविक प्रक्रिया है जिसमें प्रत्येक जीवित कोशिका, प्रत्येक जीवित कोशिका मतलब जीवित कोशिका ही श्वसन करता है। तो प्रत्येक जीवित कोशिका ऑक्सीजन को ग्रहण करता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालता है। O2 से ऑक्सीजन हो जाता है और CO2 से कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता है। तो श्वसन एक जैविक प्रक्रिया है जिसमें प्रत्येक जीवित कोशिका ऑक्सीजन को ग्रहण करता है और ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालता है। क्या हो गया? इसके बाद श्वसन क्या है? श्वसन एक अपचय प्रक्रिया है जिसे केटाबोलिक प्रक्रिया कहते हैं। श्वसन क्या है? श्वसन एक अपचय प्रक्रिया है। श्वसन एक अपचय प्रक्रिया है जिसमें ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है, जिसके फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होता है और ऊर्जा की प्राप्ति होती है। मतलब श्वसन एक अपचय प्रक्रिया है। क्यों अपचय प्रक्रिया है? तो अपचय प्रक्रिया में क्या होता है, जिसमें क्या होता है कि ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है, ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है ऑक्सीजन की मदद से, और जिसके फलस्वरूप जब तोड़ा जाता है ऑक्सीजन की मद-, मदद से ग्लूकोज के जब तोड़ा जाता है तब कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होता है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो बाहर निकलता है और साथ में ऊर्जा की भी प्राप्ति होती है, ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो इसलिए श्वसन एक अपचय मतलब केटाबोलिक प्रक्रिया है। इसके बाद श्वसन के बारे में फिर कहा गया है कि श्वसन की प्रक्रिया में ग्लूकोज अणु का विघटन होता है। श्वसन की प्रक्रिया में किसका विघटन होता है? यहाँ भी हो रहा था ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है, मतलब ग्लूकोज का विघटन होता है। तो श्वसन की प्रक्रिया में ग्लूकोज अणु का विघटन होता है, अतः श्वसन की प्रक्रिया को विघटनात्मक विघटनात्मक कहा जाता है, यानी क्या? डिस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस कहा जाता है। श्वसन की प्रक्रिया में ग्लूकोज अणु का विघटन होता है, अतः श्वसन की प्रक्रिया को विघटनात्मक प्रक्रिया कहा जाता है, जिसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस कहा जाता है। इसके बाद है, श्वसन की प्रक्रिया में क्या होता है? श्वसन की प्रक्रिया में ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है। फिर वही बात है, श्वसन की प्रक्रिया में ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है, अतः इस प्रक्रिया को ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन भी कहा जाता है। सबको अलग अलग नाम है, श्वसन की प्रक्रिया के अलग अलग नाम है, क्यों नाम है इसलिए इतना दिया हुआ है। यानी इस प्रक्रिया में, यानी श्वसन की प्रक्रिया में ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज को तोड़ा जाता है, अतः इस प्रक्रिया को ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडेशन भी कहा जाता है। तो श्वसन की प्रक्रिया क्या क्या हो गया, कौन कौन का है? एक अपचय प्रक्रिया हो गया, दूसरा क्या हो गया? विघटनात्मक प्रक्रिया हो गया, तीसरा क्या हो गया? ऑक्सीकरण भी हो गया। श्वसन को ही सब नाम दिया गया है। इसके बाद है श्वसन क्रिया के दौरान, श्वसन प्रक्रिया के दौरान ऊर्जा बाहर निकलता है। श्वसन जब होता क्रिया होता है तो ऊर्जा जो होता है बाहर निकलता है, अतः इस क्रिया को ऊष्माक्षेपी या एक्सोथर्मिक प्रक्रिया भी कहते हैं। अब इसका चौथा नाम भी हो गया, इस प्रक्रिया की एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया भी कहते हैं। यानी श्वसन की प्रक्रिया के चार नाम हो गया। पहला क्या हो गया? अपचय यानी केटाबोलिक प्रक्रिया नाम इसी का पड़ा। दूसरा विघटनात्मक यानी डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस इसी का नाम पड़ा। तीसरा ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडेशन भी इस श्वसन की प्रक्रिया के नाम पड़ा। और चौथा में ऊष्माक्षेपी जिसे एक्सोथर्मिक प्रक्रिया, तो यह भी उसी का नाम हो गया। श्वसन का ही तो श्वसन के चार नाम हो गया। इसके इसके बाद श्वसन की प्रक्रिया को मापने वाला यंत्र, श्वसन की प्रक्रिया को मापने वाला यंत्र क्या कहते हैं? स्पायरोमीटर कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पायरोमीटर, इंग्लिश में स्पायरोमीटर ही कहते हैं। तो श्वसन की प्रक्रिया को मापने वाला यंत्र को स्पायरोमीटर कहते हैं। और श्वसन की प्रक्रिया को दो भागों में बांटा गया है। श्वसन की प्रक्रिया को कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में बांटा गया है। एक है अनॉक्सी श्वसन और दूसरा है ऑक्सी श्वसन। और अनॉक्सी श्वसन को इंग्लिश में क्या कहा जाता है? Anaerobic, anaerobic respiration, aerobic respiration. अनॉक्सी श्वसन को एनारोबिक रेस्पिरेशन और ऑक्सी श्वसन को एनारोबिक रेस्पिरेशन कहा जाता है। मतलब श्वसन की प्रक्रिया दो भागों में बांटा गया है, एक अनॉक्सी श्वसन है और दूसरा ऑक्सी श्वसन है। अनॉक्सी श्वसन को एनारोबिक रेस्पिरेशन और ऑक्सी श्वसन को एरोबिक रेस्पिरेशन कहा जाता है। अब दोनों के देखते हैं बारी बारी से। अनॉक्सी श्वसन क्या है? अनॉक्सी श्वसन के बारे में है, एनारोबिक रेस्पिरेशन के बारे में है, रेस्पिरेशन के बारे में है।
इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अनॉक्सी श्वसन जो होता है, अनॉक्सी श्वसन में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, बिना ऑक्सीजन के ही यह श्वसन होता है। इस प्रकार का श्वसन सूक्ष्म जीव, जो सूक्ष्म जीव है जिसको नग्न आंखों से हम नहीं देख सकते हैं, उसमें इस प्रकार के श्वसन होता है। किस प्रकार के? अनॉक्सी श्वसन किसमें होता है? सूक्ष्म जीव में होता है। इसके बाद मांसपेशी की कोशिका में, हम लोगों के मांसपेशी जो अंदर में उसकी जो कोशिका है, प्रत्येक कोशिका में श्वसन की क्रिया होती है। तो मांसपेशी का पेशिया की कोशिका है उसमें भी अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया होती है, मतलब वहाँ भी ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है। इसके बाद शरीर के आंतरिक अंगों में, हमारे शरीर के आंतरिक अंग जो है उसमें भी अनॉक्सी श्वसन होता है, क्योंकि वहाँ भी ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है। तो अनॉक्सी श्वसन में पहला बात तो यह है कि ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। या कहाँ कौन कौन ऐसा श्वसन करता है अनॉक्सी श्वसन जिसको ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं है? तो सूक्ष्म जीव, जितना भी सूक्ष्म जीव होता है वह अनॉक्सी श्वसन करता है। मांसपेशिया की कोशिका, मांसपेशी कोशिका जो है वो भी अनॉक्सी श्वसन करता है। और शरीर के आंतरिक अंगों में पाई जाने वाली जो कोशिका है वही हो गया मांसपेशिया की कोशिका, तो वह भी अनॉक्सी श्वसन करती है। इस प्रकार इस प्रक्रिया के दौरान ग्लूकोज अणु का आंशिक विखंडन होता है। अनॉक्सी श्वसन के दौरान ग्लूकोज अणु का आंशिक आंशिक विखंडन मतलब थोड़ा ही टूटता है, विखंडन ज़्यादा नहीं होता, पूरा का पूरा विखंडन ग्लूकोज अणु का नहीं होता है। इसमें आंशिक विखंडन होता है, ग्लूकोज अणु का आंशिक आंशिक विखंडन होता है। इसके फलस्वरूप, जिसके फलस्वरूप आंशिक विखंडन होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है? इथाइल अल्कोहल, लैक्टिक अम्ल, दो अणु पायरुविक अम्ल एवं चार एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अनॉक्सी श्वसन के अंतर्गत क्या क्या होता है? पहला तो इथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल की प्राप्ति होती है। इसके बाद लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड की प्राप्ति होती है। इसका दो अणु पायरुविक अम्ल की प्राप्ति होती है। इसके बाद चार एटीपी की एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है, चार अणु एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होता है। तो अनॉक्सी श्वसन के दौरान क्या क्या प्राप्त होता है? तो इथाइल अल्कोहल की प्राप्ति, लैक्टिक एसिड की प्राप्ति, दो अणु पायरुविक अम्ल की प्राप्ति और फोर चार एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। इसके बाद अनॉक्सी श्वसन के दौरान ग्लूकोज के एक अणु से छप्पन केजी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। छप्पन किलो कैलोरी, छप्पन केजी कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। मतलब श्वसन के दौरान अनॉक्सी श्वसन, जो अनॉक्सी जहां ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ रहा है, उस अनॉक्सी श्वसन के दौरान ग्लूकोज के एक अणु से छप्पन के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। छप्पन के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया कोशिका के कोशिका द्रव्य, यानी जिसको साइटोप्लाज्म कहते हैं, कोशिका द्रव्य को क्या कहते हैं? साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया जो कोशिका में सूक्ष्म जीव में होता है, हमारे शरीर के आंतरिक शरीर, शरीर के आंतरिक कोशिका में होता है। तो यह जो कहाँ होता है? कोशिका के कोशिका द्रव्य में होता है, मतलब साइटोप्लाज्म में संपन्न होता है। अतः इस प्रक्रिया को ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया भी कहा जाता है। अब अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया को क्या कहता है? ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यह कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है। हमारे कोशिका को, कोशिका के आंतरिक शरीर के आंतरिक भाग के जो कोशिका होता है, उस कोशिका के कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है। अतः इस प्रक्रिया को ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है? तो अनॉक्सी और अनॉक्सी श्वसन को ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया भी कहा जाता है। इसके बाद है ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया की खोज किसने किया? ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया की खोज, ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया की खोज एम, एम्बडेन, मेयरहॉफ तथा पार्सन, तीन है। एम्बडेन, मेयरहॉफ तथा पार्सन नामक विद्वान, नामक जर्मन विद्वान था। कहाँ का था? जर्मन विद्वान, जर्मन विद्वान के द्वारा किया गया। ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया की खोज किसके द्वारा किया गया? तो एम्बडेन, मेयरहॉफ तथा पार्सन नामक जर्मन विद्वान के द्वारा किया गया। अतः इस प्रक्रिया को ईएमपी पथ भी कहते हैं। ईएमपी पथ क्यों कहते हैं? तो ई से एम्बडेन, एम से मेयरहॉफ और पी से पार्सन, उन्हीं के नाम पर, तीनों वैज्ञानिक के नाम पर ही ईएमपी पथ भी कहा जाता है। किसको? ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया की खोज किसने किया था? यही एम्बडेन, मेयरहॉफ एवं पार्सन नामक जर्मन विद्वान ने किया। अतः इस प्रक्रिया को ईएमपी पथ भी कहा जाता है। इन्हीं के नाम पर पहला पहला लेटर लिया गया है। ई से एम्बडेन, एम से मेयरहॉफ और पी से पार्सन, तो इसे ईएमपी पथ भी कहा जाता है। ग्लाइकोस, ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ईएमपी पथ भी कहा जाता है। इसके बाद है मांसपेशी में थकावट अनॉक्सी या ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न लैक्टिक अम्ल के कारण होता है। किसके कारण मांसपेशी में थकावट होता है? तो लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल के कारण ही मांसपेशी में थकावट होता है। और लैक्टिक अम्ल कहाँ से उत्पन्न होता है? तो अनॉक्सी या ग्लाइकोला-, ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न होता है लैक्टिक अम्ल। और लैक्टिक अम्ल के चलते ही हमारे शरीर में थकावट उत्पन्न होता है।
इसके बाद अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया के दौरान बने पायरुविक अम्ल माइटोकॉन्ड्रिया में प्रवेश कर जाता है, जहां पर ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया होती है। ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया कहाँ संपन्न होती है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में, जहाँ ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। इसके बाद है, इतना हम लोग देख चुके हैं अनॉक्सी श्वसन के बारे में, अनॉक्सी श्वसन के बारे में इतना देखे हैं। और इसके बाद है ऑक्सी श्वसन है। ऑक्सी श्वसन जहाँ ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है, जिसे एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन भी कहते हैं। ऑक्सी श्वसन को एरोबिक रेस्पिरेशन भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, इस प्रक्रिया को क्रेब्स चक्र प्रक्रिया भी कहा जाता है। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? क्रेब्स चक्र प्रक्रिया भी कहा जाता है, जो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। कहाँ संपन्न होता है? तो हमारे कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया होता है, हमारे कोशिका के माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सी श्वसन संपन्न होता है। क्रेब्स चक्र प्रक्रिया की खोज, क्रेब्स चक्र प्रक्रिया की खोज किसने किया है? क्रेब्स चक्र प्रक्रिया की खोज किसके द्वारा किया गया? तो हैंस क्रेब्स, हैंस क्रेब्स नामक विद्वान के द्वारा किया गया। जैसे ऑक्सी अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया को ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया भी कहते हैं। और इस प्रक्रिया की खोज किसके द्वारा किया गया था? तो एम्बडेन, मेयरहॉफ तथा पार्सन के द्वारा, जिसे ईएमपी पथ भी कहते हैं। लेकिन ये ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया किसके द्वारा खोजा गया? तो इसको हैंस क्रेब्स के द्वारा खोजा गया, हैंस, हैंस क्रेब्स नामक विद्वान के द्वारा खोजा गया। इस प्रक्रिया के दौरान पायरुविक अम्ल का पूरी तरह से विखंडन हो जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान पायरुविक अम्ल का पूरी तरह से विखंडन हो रहा, हो जाता है। किसमें? ऑक्सी श्वसन में। या अनॉक्सी श्वसन में क्या हो रहा था? पायरुविक अम्ल का, का क्या आंशिक विखंडन हो रहा था। इसमें आंशिक विखंडन हो रहा था। क्या हो रहा था? आंशिक विखंडन। अनॉक्सी श्वसन में पायरुविक अम्ल ग्लूकोज अणु का आंशिक विखंडन हो रहा था और वहाँ जो होता है पायरुविक अम्ल का, इसमें पायरुविक अम्ल का पूरी तरह से विखंडन हो जाता है, जिसके फलस्वरूप 36 एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। ऑक्सी श्वसन में कितना? 36 एटीपी की ऊर्जा प्राप्ति होती है। अनॉक्सी श्वसन में कितना? 4 एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति हो रही थी। अनॉक्सी श्वसन में 4 एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति हो रही थी, यहाँ 36 एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। तो माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल कहा जाता है।
क्योंकि यहीं सब श्वसन की प्रक्रिया संपन्न होकर के यहीं से ऊर्जा मिलता है। तो ऊर्जा मिलता है मतलब शक्ति मिलता है, मतलब इसीलिए पावर हाउस ऑफ सेल किसको कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया के कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में माइटोकॉन्ड्रिया में विभिन्न प्रकार के श्वसनी एंजाइम जिसे साइटोक्रोम कहते हैं पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में विभिन्न प्रकार के श्वसनी एंजाइम जिसे साइटोक्रोम कहा जाता है पाया जाता है। जो वह जो एंजाइम होता है माइटोकॉन्ड्रिया के क्रिस्टी पर उपस्थित रहता है। कहाँ उपस्थित रहता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया में क्रिस्टी होता है, उस पर वह एंजाइम उपस्थित होता है। ऑक्सी श्वसन के दौरान ग्लूकोज के एक अणु से छः सौ छियासी के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। छः सौ छियासी के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। यहाँ कितना ऊर्जा की प्राप्ति हो रही थी? ग्लूकोज के एक अणु से छप्पन के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति हो रही थी। अनॉक्सी श्वसन में अनॉक्सी श्वसन में ग्लूकोज के एक अणु से छप्पन कैलोरी छप्पन के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति हो रही थी, लेकिन ऑक्सी श्वसन में ग्लूकोज के एक अणु से ग्लूकोज छः सौ छियासी के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। दोनों में हो गया ना। अनॉक्सी श्वसन में यहाँ क्या हो रहा था? अनॉक्सी श्वसन में क्या मिल रहा था? चार एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति हो रही थी। अनॉक्सी श्वसन में चार एटीपी ऊर्जा प्राप्त हो रही थी और ऑक्सी श्वसन में छत्तीस एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति हो रही है। फिर अनॉ अनॉक्सी श्वसन में छप्पन के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है, लेकिन ऑक्सी श्वसन में छः सौ छियासी के जी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अब इस ऑक्सी श्वसन को दो भागों में बांटा गया। ऑक्सी श्वसन की क्रिया विधि को दो भागों में बांटा गया। कितना? तो दो भागों में बांटा गया है, जिसमें ऑक्सीजन की ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है तो उसको ऑक्सी श्वसन कहते हैं। तो इस क्रिया विधि को ऑक्सी श्वसन क्रिया क्रिया विधि को दो भागों में बांटा गया है। एक है प्रत्यक्ष श्वसन है जिसे डायरेक्ट रेस्पिरेशन कहते हैं, दूसरा अप्रत्यक्ष श्वसन है जिसे इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन कहते हैं। ऑक्सी श्वसन की क्रिया विधि को दो भागों में बांटा गया है, प्रत्यक्ष श्वसन जिसे डायरेक्ट रेस्पिरेशन कहते हैं और प्रत्यक्ष श्वसन जिसे इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन कहते हैं। अब प्रत्यक्ष श्वसन क्या है, माने डायरेक्ट रेस्पिरेशन क्या है? तो इसमें सभी कोशिका वायुमंडल से, मतलब इसमें जितना इसमें जितना भी सभी कोशिका जो होता है, जित सभी कोशिका वायुमंडल से क्या लेता है? ऑक्सीजन का ग्रहण करता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ता है। डायरेक्ट इसमें वायुमंडल से ऑक्सीजन को लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ता है। इसमें ऐसा श्वसन कौन करता है? डायरेक्ट श्वसन कौन करता है? मतलब प्रत्यक्ष श्वसन, डायरेक्ट श्वसन कौन करता है? तो इसमें क्या है, सभी पेड़ पौधे डायरेक्ट श्वसन करता है। अमीबा जो होता है वो डायरेक्ट श्वसन करता है, पैरामीशियम डायरेक्ट श्वसन करता है, यूग्लीना डायरेक्ट श्वसन करता है, लिस्मानिया जो है यह डायरेक्ट श्वसन करता है, प्लाज्मोडियम डायरेक्ट श्वसन करता है, तितली डायरेक्ट श्वसन करता है और तिलचट्टा जो है सो डायरेक्ट श्वसन करता है। इस तरह का जीव जो है सब डायरेक्ट श्वसन करता है। क्या करता है? वायुमंडल से डायरेक्ट ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ता है। तो ये हो गया। इसके बाद इनडायरेक्ट श्वसन, अप्रत्यक्ष श्वसन क्या है? इनडायरेक्ट श्वसन, इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन। तो इस प्रकार की श्वसन की प्रक्रिया में कोशिका वायुमंडल से प्रत्यक्ष रूप से ऑक्सीजन का ग्रहण नहीं करता है। डायरेक्ट इसमें डायरेक्ट ऑक्सीजन का ग्रहण नहीं करता है। इसके लिए एक विकसित तंत्र होता है, जैसे हम लोगों में है एक विकसित तंत्र बना हुआ है, फेफड़ा बना हुआ है। पहले डायरेक्ट वायुमंडल से सभी गैस को हम अपने अंदर लेते हैं, फेफड़ा तक जाता है और फेफड़ा तक जाने के बाद वहाँ से केवल ऑक्सीजन ही हमारे ब्लड में जाता है, बाकी जितना गैस है वह वहीं पर रुका रहता है। फिर जब रिटर्न होता है, कार्बन डाइऑक्साइड वापस होता है, तो उसके साथ जितना वहाँ रुका हुआ गैस रहता है सब बाहर निकल जाता है। तो इस इसलिए इसको इनडायरेक्ट श्वसन कहते हैं। इनडायरेक्ट श्वसन में हम हम लोग वायुमंडल से डायरेक्ट खाली ऑक्सीजन नहीं लेते हैं। और ये जो है पेड़ पौधा जो है, पेड़ पौधा हो गया, अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, यूग्लीना हो गया, लिस्मानिया हो गया, या प्लाज्मोडियम हो गया, तितली हो गया, तिलचट्टा हो गया, ये सब जो है करता क्या है, पेड़ पौधा डायरेक्ट केवल ऑक्सीजन वहाँ से लेता है, वायुमंडल से डायरेक्ट केवल ऑक्सीजन लेता है और फिर कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, चाहे हम लोग चाहे जितना विकसित जीव है, मतलब जितना पशु है, पक्षी है, सरीसृप है, मतलब सांप हो गया, छिपकली हो, जितना भी विकसित जीव है, वो क्या करता है, पहले पूरा वायुमंडल से टोटल गैस पहले खींचता है फेफड़ा तक। उस गैस में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी होता है, कुछ ऑक्सीजन भी रहता है, क्या और क्या रहता है, नाइट्रोजन, सबसे मतलब नाइट्रोजन भी रहता है, और भी अन्य प्रकार की गैस रहता है। जितना भी वायुमंडल में गैस है सभी गैस को एक पूरा खींचता है अपने अंदर। खींचने के बाद फेफड़ा तक सभी गैस जाता है। उसके बाद फेफड़ा में, फेफड़ा में क्या होता है, वहाँ से केवल ऑक्सीजन को वहाँ से लिया जाता है, फेफड़ा द्वारा ऑक्सीजन को लिया जाता है, बाकी गैस वहीं पर रहता है, रुका रहता है। जब फिर उधर से कार्बन डाइऑक्साइड जब लौटता है, कार्बन डाइऑक्साइड जब लौटता है, सी ओ टू लौटता है, तो उसके साथ जो भी गैस वहाँ ठहरा रहता है फेफड़ा में, वो उसके साथ कार्बन डाइऑक्साइड के साथ बाहर निकल जाता है। तो इसलिए इसको इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन यानी अप्रत्यक्ष श्वसन कहा गया है, क्योंकि हम लोग प्रत्यक्ष रूप से ऑक्सीजन नहीं लेते हैं, हम लोग सभी गैस को लेते हैं फेफड़ा तक, और फेफड़ा के बाद केवल ऑक्सीजन लिया जाता है। तो इसीलिए कहा गया है हम कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अप्रत्यक्ष श्वसन करते हैं। तो प्रत्यक्ष श्वसन, डायरेक्ट श्वसन, डायरेक्ट रेस्पिरेशन में क्या होता है, तो इसमें सभी कोशिका वायुमंडल से ऑक्सीजन, केवल ऑक्सीजन ग्रहण करता है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है। इस प्रकार के श्वसन कौन करता है, तो सभी पेड़ पौधा, सभी पेड़ पौधा होता है डायरेक्ट श्वसन करता है। इसके बाद amoeba, paramecium, euglena, leishmania, plasmodium, तितली, तिलचट्टा में इसी प्रकार का श्वसन होता है। इसके बाद इनडायरेक्ट श्वसन जो है यानी अप्रत्यक्ष श्वसन है, इस प्रकार की श्वसन की प्रक्रिया में कोशिका वायुमंडल से प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से ऑक्सीजन का ग्रहण नहीं करता है। इसके लिए एक विकसित तंत्र होता है। सभी विकसित जंतुओं में अप्रत्यक्ष श्वसन की प्रक्रिया होती है। जितना विकसित जंतु है सब में अप्रत्यक्ष श्वसन की प्रक्रिया होती है। और इसके बाद कुछ तथ्य है कि एक कोशिकीय जंतु जो है, वह एक कोशिकीय जंतु जो होता है, मतलब एक ही कोशिका का बना हुआ जंतु जो होता है, वो किस विधि से श्वसन करता है, तो विसरण विधि से, जिसे डिफ्यूजन मेथड कहते हैं, डिफ्यूजन मेथड। तो एक कोशिकीय जितना भी जंतु है जिसको हम नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, उसको हम सूक्ष्मदर्शी से ही देख सकते हैं एक कोशिकीय जंतु को। तो एक कोशिकीय जंतु जितना होता है वह विसरण विधि से, जिसको डिफ्यूजन कहते हैं, डिफ्यूजन मेथड से श्वसन करता है। इसके बाद जलीय जीव जंतु जो है वह गलफड़ा जो किसको कहते हैं, गलफड़ा गिल्स उसे कहा जाता है, उसे क्लोम उसे कहा जाता है। तो गलफड़ा से, से आ, क्या करता है, श्वसन लेता है। जल में ऑक्सीजन जो घुला रहता है वही जल के ऑक्सीजन से ही श्वसन करता है जलीय जीव। जितना भी जलीय जीव होता है किससे लेता है, तो गिल्स या क्लोम से या गलफड़ा जिसको कहते हैं उससे श्वसन करता है। वह ऑक्सीजन कहाँ से आता है उसके लिए, तो जल में ही ऑक्सीजन घुला हुआ रहता है, उसी से वह ऑक्सीजन लेता है। और एक मेढक के बारे में है, इससे पहले भी हम लोग बताए थे कि मेढक जो है वह तीन तरह के, तीन तरह से श्वसन करता है। जिस श्वसन की प्रक्रिया तीन अंगों से संपन्न होती है मेढक में। मेढक में तीन अंगों से श्वसन की प्रक्रिया संपन्न होता है। पहला गिल्स से होता है, जब लार्वा अवस्था में रहता है, लार्वा मतलब जब वह अंडा से बच्चा बनता है, पानी में मछली की तरह दिखाई देता है, तो उस समय उसमें गिल्स होता है, तो वह गिल्स से उस समय वह गिल्स में गिल्स से वह श्वसन करता है, मतलब क्लोम जिसको कहते हैं या गलफाड़ा जिसको कहते हैं उससे श्वसन करता है। इसके बाद फेफड़ा, फेफड़ा से श्वसन करता है कब? जब बढ़ जाता है विकसित अवस्था में, वह फेफड़ा से जिस तरह से हम लोग श्वसन करते हैं उस तरह से श्वसन करता है। इसके बाद त्वचा से भी श्वसन करता है मेढक। त्वचा से कब करता है? जब वह शीत निद्रा में चला जाता है, मिट्टी में जब दुबक जाता है, शीत निद्रा में चला जाता है, निष्क्रिय अवस्था में रहता है, तो मिट्टी में जो ऑक्सीजन घुला रहता है तो वही मिट्टी से ऑक्सीजन उसके त्वचा द्वारा लिया जाता है। मतलब एकदम धीमी प्रक्रिया होता है और त्वचा से ही श्वसन करता है। तो कौन? मेढक ही एक ऐसा मात्र, एकमात्र ऐसा जंतु है जो तीन अंगों से श्वसन करता है समय समय पर। पहला हो गया गिल्स, जब वह अंडा से बच्चा निकलता है, पानी में जब मछली की तरह रहता है, जिसको हम लार्वा कहते हैं, टैडपोल जिसको कहते हैं, लार्वा या टैडपोल जिसको कहा जाता है, उस अवस्था में जिसको बेंग मछली भी देहाती भाषा में बेंग मछली कहते हैं उसको। बेंग मछली अंडा से निकलने के बाद काला काला पानी में बहुत तैरते रहता है, उसको बेंग मछली कहते हैं। तो उस अवस्था में वो क्या लेता है, गिल से, गिल से श्वसन करता है। इसके बाद फेफड़ा से जब बड़ा हो जाता है, वयस्क हो जाता है, पानी से बाहर आ जाता है, तो उसमें फेफड़ा से श्वसन करना शुरू कर देता है। इसके बाद जब वह मिट्टी में दुबक जाता है, शीत निद्रा में चला जाता है, ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा ठंडा पड़ने पर वह मिट्टी में दुबक जाता है और शीत निद्रा की अवस्था में चला जाता है, तो उस स्थिति में वह त्वचा से श्वसन करता है। त्वचा से मिट्टी में जो घुला हुआ ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम रहता है, उसी ऑक्सीजन से अपना श्वसन काम करता है त्वचा के माध्यम से। तो इस तरह से हो गया। इस श्वसन तंत्र का एक बार इसको फिर से देख लेते हैं जल्दी में। श्वसन तंत्र जिसको Respiration System कहते हैं। श्वसन एक जैविक प्रक्रिया है जिसमें प्रत्येक जीवित कोशिका ऑक्सीजन ग्रहण करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालता है। श्वसन एक अपचय यानी केटाबोलिक प्रक्रिया है जिसमें ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है, जिसके फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होता है और ऊर्जा की प्राप्ति होती है। श्वसन की प्रक्रिया में ग्लूकोज अणु का विघटन होता है, अतः श्वसन की प्रक्रिया को विघटनात्मक या डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस भी कहा जाता है। इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन की मदद से ग्लूकोज अणु को तोड़ा जाता है, अतः इस प्रक्रिया को ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडेशन भी कहा जाता है। श्वसन की प्रक्रिया के दौरान ऊर्जा बाहर निकलता है, अतः इस प्रक्रिया को ऊष्माक्षेपी यानी एक्सोथर्मिक प्रक्रिया भी कहा जाता है। श्वसन की प्रक्रिया को मापने वाले यंत्र स्पायरोमीटर कहलाता है। श्वसन की प्रक्रिया को मापने वाले यंत्र क्या कहते हैं? स्पायरोमीटर कहा जाता है। श्वसन की प्रक्रिया को दो भागों में बांटा गया है। पहला है अनॉक्सी श्वसन, दूसरा है ऑक्सी श्वसन। अनॉक्सी श्वसन को एनारोबिक रेस्पिरेशन कहा जाता है और ऑक्सी श्वसन को एरोबिक रेस्पिरेशन कहा जाता है। अनॉक्सी श्वसन, एनारोबिक रेस्पिरेशन, इसको क्या है यार? तो इस प्रक्रिया में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। अनॉक्सी श्वसन में ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है।
इस प्रकार का श्वसन सूक्ष्म जीव सूक्ष्म जीव मांसपेशी कोशिका और शरीर के आंतरिक अंगों में पाए जाने वाली कोशिका में होती है। इस प्रक्रिया के दौरान ग्लूकोज अणु का आंशिक विखंडन होता है, जिसके फलस्वरूप इथाइल अल्कोहल, लैक्टिक अम्ल, दो अणु पायरुविक अम्ल और चार एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अनॉक्सी श्वसन के दौरान ग्लूकोज का के एक अणु से छप्पन केजी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया कोशिका के कोशिका द्रव यानी जिसको कोशिका द्रव को साइटोप्लाज्म कहते हैं, तो साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव में संपन्न होती है। अतः इस प्रक्रिया को ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया भी कहा जाता है। ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया की खोज एम्बडेन, मेयरहॉफ एवं पार्सन नामक जर्मन विद्वान द्वारा किया गया था। अतः इस प्रक्रिया को ईएमपी पथ भी कहा जाता है। मांसपेशी में थकावट अनॉक्सी या ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया के दौरान उत्पन्न लैक्टिक अम्ल के कारण होता है। अनॉक्सी श्वसन की प्रक्रिया के दौरान बने पायरुविक अम्ल माइटोकॉन्ड्रिया में प्रवेश कर जाता है, जहां पर ऑक्सी श्वसन की प्रक्रिया होती है। दूसरा है ऑक्सी श्वसन, जिसे एरोबिक रेस्पिरेशन कहते हैं। इस प्रक्रिया को क्रेब्स चक्र प्रक्रिया भी कहा जाता है, जो माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। क्रेब्स चक्र प्रक्रिया की खोज हैंस क्रेब्स नामक विद्वान के द्वारा किया गया। इस प्रक्रिया के दौरान पायरुविक अम्ल का पूरी तरह से विखंडन हो जाता है, जिसके फलस्वरूप 36 एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अतः माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस ऑफ सेल भी कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में विभिन्न प्रकार के श्वसनी एंजाइम, जिसे साइटोक्रोम कहा जाता है, पाया जाता है, जो माइटोकॉन्ड्रिया के क्रिस्टी पर उपस्थित रहता है। ऑक्सी श्वसन के दौरान ग्लूकोज के एक अणु से छह सौ छियासी केजी कैलोरी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। ऑक्सी श्वसन की क्रिया विधि को दो भागों में बांटा गया है। एक है प्रत्यक्ष श्वसन, जिसे डायरेक्ट रेस्पिरेशन कहते हैं। दूसरा है अप्रत्यक्ष श्वसन, जिसे इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन कहा जाता है। डायरेक्ट यानी अप्रत्यक्ष श्वसन या डायरेक्ट रेस्पिरेशन किसको कहते हैं? तो इसमें सभी कोशिकाएं वायुमंडल से ऑक्सीजन को ग्रहण करता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ देता है। सभी इस, इस तरह का श्वसन कौन करता है? तो सभी पेड़ पौधा, अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, लिस्मानिया, प्लाज्मोडियम, तितली, तिलचट्टा में इसी प्रकार का श्वसन होता है। इसके बाद है अप्रत्यक्ष श्वसन, जिसे इनडायरेक्ट रेस्पिरेशन कहते हैं। इस प्रकार की श्वसन की प्रक्रिया में कोशिका वायुमंडल से प्रत्यक्ष रूप से ऑक्सीजन ग्रहण नहीं करता है। इसके लिए एक विकसित तंत्र होता है। सभी विकसित जंतुओं में अप्रत्यक्ष श्वसन की प्रक्रिया होती है। इसके बाद है कुछ तथ्य है।
एक कोशिकीय जंतु में विसरण विधि, जिसे डिफ्यूजन मेथड कहते हैं, तो एक कोशिकीय जंतु में विसरण विधि या डिफ्यूजन मेथड द्वारा ही श्वसन की क्रिया संपन्न होता है। जलीय जीव जंतु में गलफारा, जिसे गिल्स या क्लोम कहते हैं, के द्वारा श्वसन की क्रिया संपन्न होता है और जल में घुलनशील ऑक्सीजन से संपन्न करता है। इसके बाद मेढक एकमात्र जंतु है जिसमें श्वसन की प्रक्रिया तीन अंगों में संपन्न होता है, तीन अंगों से संपन्न होता है। पहला गिल्स से, जब वो लार्वा अवस्था में रहता है, टैडपोल अवस्था में रहता है। फेफड़ा से जब वो विकसित अवस्था में रहता है, और त्वचा से यानी स्किन से जब वह शीत निंद्रा में मिट्टी में दुबक जाता है, शीत निंद्रा निष्क्रिय अवस्था में चला जाता है, तब वह त्वचा से संपन्न करता है श्वसन प्रक्रिया। तो इस तरह से श्वसन तंत्र से संबंधित यह पहला वीडियो था। इसके बाद दो वीडियो और आएगा इस पर, पूरा इस तो श्वसन पूरा श्वसन तंत्र बढ़िया से हो जाएगा। तो फिर अगला वीडियो जल्द ही लेकर के उपस्थित होते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।